नमस्कार। मैं हूँ सुमित यादव और आप देख रहे हैं Prajatantra TV. इस टाइम फर्रुखाबाद में खड़ा हूँ। फर्रुखाबाद के थाना कंपिल में आज चौथे स्तंभ को शर्मसार कर दिया यूपी पुलिस ने। यही मामला आज एक देखने को मिला है मुझे फर्रुखाबाद के ग्राम गुजरपुर में, जो थाना अध्यक्ष से मिलकर के एक अध्यापक ने मुकदमा लिखवाया है। ये चौथे स्तंभ को तार तार कर दिया पुलिस ने और अध्यापक ने मिलकर के। ये पत्रकार साथी हैं दीपक अवधेश मिश्रा। इनका कसूर इतना था कि अध्यापक ने सिर्फ बच्चे को एक गाली दी थी। बच्चा टीसी लेने गया था स्कूल में तो उसे गाली दी और इनका काम था कि इन्होंने उसकी आवाज़ को उठाया और आवाज़ को उठाने के एवज में इनके ऊपर फर्जी मुकदमा लिखवा दिया गया है। पुलिस की मिली भगत से और सीओ कायमगंज फर्जी मुकदमा लिखवाने क्यों लिखवाया? ये फर्जी मुकदमा क्यों लिखवाया? इन्होंने आवाज़ उठाई इसलिए या इन्होंने अध्यापक से पूछताछ की? आइए हम स्वयं जानते हैं अवधेश मिश्रा से कि क्या मामला है। क्या नाम है?
अवधेश कुमार।
क्या मामला हुआ था?
हम उस दिन स्कूल में एक बच्चे के कहने पर वहाँ स्कूल में गए, जिस बच्चे को गालियाँ दी थी अध्यापक द्वारा।
हाँ।
अश्लील गालियाँ देकर ये बताया गया कि तुम यहाँ से चले जाओ, हमारा मूड ख़राब है, सुबह सुबह चले जाते हो। उस बच्चे ने हाँ ये अध्यापक ने उस बच्चे से कहा।
ये अध्यापक ने कहा।
उस बच्चे ने ये कंप्लेंट सीएम हेल्पलाइन पर कर दी चौदह तारीख को।
उसकी आपके पास कुछ है उसकी स्क्रीनशॉट वगैरह?
हाँ उस कंप्लेंट का कंप्लेंट नंबर है और वो सारा हमारे पास।
अच्छा ठीक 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 हाँ फिर?
उस बच्चे को जब पंद्रह तारीख को उनकी जांच आई मास्टर साहब की तो बच्चा वहाँ मास्टर साहब ने बुलाया और कहा कि या तो तुम फैसला कर लो, नहीं तो तुम्हारे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाएंगे कि तुमने हमारी गाड़ी तोड़ दी और हमें गाली गाली गलौज किया, हमें मारा पीटा।
ये एक अध्यापक का कहना है। ये अब, ये सुन रहे हो आप कि एक अध्यापक के खिलाफ आवाज़ उठानी जो है एक पत्रकार को महंगा पड़ रहा है।
उसके बाद उस बच्चे ने हमें बुलाया कि भाई साहब ये हमारे ऊपर दबाव बना रहे हैं, हमने ऐसे ऐसे कंप्लेंट की थी, तब ये मामला मेरे संज्ञान में आया। उससे पहले मेरे संज्ञान में ये मामला नहीं था। तो उस दिन हम जब यहाँ से गए वहाँ तो उनके पास जो है प्रधान के कुछ दबंग लोग बैठे थे और उनके मिलने वाले दबंग किस्म के लोग बैठे थे, जिन्होंने हमारा मोबाइल भी हमसे ले लिया, ना हमें कोई न्यूज़ लेने दी और ना हमें कोई फ़ोटो लेने दिया। फिर हमने मास्टर साहब से सिर्फ वार्तालाप किया। हमने उनसे ये कहा, हमने कहा आप गालियाँ देते हैं बच्चों को, तो हमने कहा आप पुष्पेंद्र सिंह सेंगर, सहायक अध्यापक है, प्राथमिक पाठशाला गूजरपुर में सहायक अध्यापक।
नहीं, उस अध्यापक का नाम क्या है? ये कहाँ से आते हैं?
ये इधर फर्रुखाबाद साइड से कहीं से आते हैं गाड़ी से।
ठीक ठीक हाँ फिर आगे क्या हुआ?
तो हम उनसे यही वार्तालाप करने लगे। हमने कहा आप गालियाँ क्यों दे रहे हैं बच्चे को? हमने कहा आपका काम पढ़ाने का है, गुरु हो, शिक्षा दो बच्चे को, आप गालियाँ थोड़ी नहीं दोगे बच्चों को। तो बोल
बिल्कुल सच बात है, गुरु का काम होता है कि शिक्षा देना।
तो उन्होंने कहा कि आपको इस मैटर से क्या है, हमारा फैसला हो रहा है। तो हमने ठीक है आप फैसला कर लीजिए। मैंने उस बच्चे से कहा आप फैसला कर रहे हो, बच्चा बोला मैं फैसला नहीं करूँगा। तो हमने कहा नहीं करोगे चलो। उसके बाद फिर वही दबंग जो लोग थे गांव के और प्रधान के और उनके मास्टर के सपोर्ट के, उन्होंने उस बच्चे के पिताजी को बुलाया कि आप या तो फैसला कर लीजिए, नहीं तो आपके बच्चे पर मुकदमा दर्ज करवा देंगे हम मारपीट का।
हम्म
ठीक है तो उस बच्चे ने फिर हमें फ़ोन किया कि ये हमारे पिताजी पर दबाव बना रहे हैं।
हम्म
तो हम फिर दोबारा वहाँ पहुँचे तो बोले कि ये हमारा फैसला हो गया है और आपको इस से मैटर से कोई मतलब नहीं।
हम्म। नहीं आपको मुकदमा फिर आपके ऊपर क्यों लिखवाया गया?
वो इस चीज़ पर लिखा गया कि हमने जाकर उस बच्चों, बच्चे की तरफ़ से मास्टर साहब से ये पूछा कि आप बच्चे को गालियाँ क्यों दे रहे हैं?
ये आप सुने हो। ये पत्रकार हैं पीड़ित हैं देश के चौथे स्तंभ पर काम कर रहे हैं और इनके खिलाफ मुकदमा लिखवाया गया। क्यों लिखवाया गया? कि इन्होंने उस बच्चे की आवाज़ को बुलंद करना चाहा, उस बच्चे का हौसला बढ़ाया। एक अध्यापक जो गुरु होता है, उसने बच्चे के साथ अभद्रता से गाली दी, तो इन्होंने उसकी आवाज़ बुलंद की, तो उसने जो है इनके ऊपर फर्जी मुकदमा लिखवा दिया है थाने में। चौथे स्तंभ को तार तार कर दिया। आखिर ये सरकारी लोग समझते हैं कि अपने आप को। मैं प्रशासन से जवाब चाहूँगा। और ये भी आज जो है इसी समस्या को लेकर के जितने भी पत्रकार हैं, भारी रोष है और आपातकालीन इन्होंने बैठक बुलाई है और धरना प्रदर्शन करने के लिए ये तैयार हैं।